हेलो एब्रिवन आप सभी के लिए एक इंपोर्टेंट अपडेट है कि CSIR UGC Net Examination 2024 की जो एप्लिकेशन फॉर्म है उसका जो डेट है वो आगई है और आपका जो एप्लिकेशन फॉर्म है वो आज से यानि की एक पांच 2024 से स्टार्ट हुआ है और फॉर्म को जो फिल करने की जो लास्ट डेट है वो एकिस पांच 2024 है लास्ट डेट ऑफ पे ऑफ फीस यह आपका बाइस से आप तेईस पांच तक है यह आप यहाँ पर रात की ग्यारा बज़ के पचास मिनट तक आप फीस पे कर सकते हैं एक important point की बहुत से स्टुडेंट को यह doubt था कि उनका जो CSIR का एक्जाम है वो OMR seat पर होगा या computer based होगा तो यह यहां से clear हो रहा है कि जो आपका एक्जाम है वो CBT mode में होगा यानि कि आपका एक्जाम computer पर होगा OMR seat पर नहीं होगा जो आपके एक्जाम की duration है pattern आपका जो है जो आपके सब्जेक्ट्स हैं वो chemical sciences, life sciences, earth, atmosphere, ocean and palentary sciences, pathological sciences और physical sciences यहां पर आजो है आपके subject हैं यहां पर नीचे website का link दिया हुआ है जिस पर जाकर कि आप यह information चेक कर सकते हैं उसके लाबा यहां पर इन्हों ने जो apply करने के लिए जो बोला गया है कि केवल online mode की तुरी और यहां पर इन्हों ने यह link mention किया हुआ है इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप NTA की website पर पहुंच जाएंगे तो आप जब NTA की website पर जाएंगे तो आपको यहां पर अभी कुछ इस तरह का update नहीं दिखाए दे रहा है तो यह मेरे पास earlier आ गया है तो हो सकता है कि कल आपको वहां पर website पर कुछ इस तरह का update है वो दिखाए देने लगे ठीक है तो आपको अपनी तयारियां है वो start कर देनी चाहिए अब आपको वेट नहीं करना चाहिए कि हो सकता है कि exam delay हो क्योंकि आपको exam dates है वो decide हो चुक है आपका exam June में आए और delay अगर होना भी होगा त आपको पसंद आया तो इसे लाइक करिए और अभी तक आपने चनल को सब्सक्राइब कर लिए ताकि आने वाले वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और जो application form का link है वीडियो के description में दे दूँगा उसके साथ-साथ अपने telegram गुरूप का link भी है वीडियो के description में दे दूँगा वहां जाकर कि आप गुरूप को जॉइन कर सकते हैं और ताकि जो यह PDF है वो भी आपको पर मिल जाएगे वहां से आप जाकर कि पीडियोप को भी डाउनूड करके चेक कर सकते हैं जल्दी मिलेंगे किसी नियू अपडेट के साथ में तब तक के लिए हमारे स जुड़े रहे हैं धन्यवाद